जैसा देश के गरीबों के साथ हुआ है, वैसा ही छल इस देश की माइनॉरिटी के साथ हुआ है। दुर्भाग्य से देश की माइनॉरिटी को उस छल में, उस छलावे में ऐसा भ्रमित रखा गया है, उसे भयभीत रखा गया है। लेकिन वोट बैंक की राजनीति में एक छलावा, एक काल्पनिक भय, एक काल्पनिक वातावरण और डर का माहौल पैदा कर करके उनको दूर भी रखा, दबा करके भी रखा और सिर्फ चुनाव में उपयोग करने का खेल चला कि हमें इस छल को भी छेद करना है।
पहले तो हम लोग नई हुकूमत को और वज़ीर आज़म Prime Minister साहब को मुबारकबाद पेश करते हैं कामयाबी पे और नई हुकूमत की तश्कील पे। और ये नए ख्वाहिशात का इजहार करते हैं कि नई हुकूमत मुल्क को तामीर तरक्की के सही राह पे आगे ले जाएगी और तमाम कम्युनिटीज़ को साथ में ले के चलेगी। और Prime Minister साहब के इस बयान का दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करते हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि जो minorities के ज़हनों में एक फ़ियर है, एक डर है, खौफ है, उसको दूर करने की ज़रूरत है। और इस बयान के बाद ये उम्मीद जागी है कि नई हुकूमत मुसलमानों के सोशल और इकनॉमिकल और और एजुकेशनल डेवलपमेंट की तरफ खुसूसी ध्यान देगी, जो कि इन तीनों फील्ड में minorities बहुत ज़्यादा पिछड़ी हुई हैं और अगर मुल्क को सही तौर पे तामीर तरक्की की राह पे ले जाना है तो उसमें minorities को साथ में लेकर के चलना ज़रूरी है। इस Prime Minister के इस बयान से minorities में और हम ये समझते हैं और ख़ुसूसन मुसलमानों में एक उम्मीद की किरण मुसलमानों को ज़रूर नज़र आई है।
अच्छी चीज़ है, क्योंकि मुसलमानों को हमेशा सबने वोट बैंक समझा। जितनी भी सियासी पार्टियां हैं सबने मुसलमानों को वोट बैंक समझा और किसी ने मुसलमानों के लिए कुछ किया नहीं। अगर आप हकीकत पूछिए, आज़ादी के बाद से मुसलमानों के साथ में कुछ नहीं हुआ और मुसलमानों को सिर्फ वोट बैंक की तरह देखा गया और मुसलमानों से ये कहा गया कि साहब अगर से तुम इस रास्ते पर चले तो इधर खाई है, उस रास्ते की तरफ चले तो उधर तेज़ तूफ़ान है, जिससे मुसलमान हमेशा जो है डरा डरा सहमा सहमा सा रहा। इससे पहले पाँच बरस भी हुकूमत रही एनडीए की, इस वक्त फिर मोदी जी जीत के आए, मुझे उम्मीद है कि मुसलमानों के ऊपर वो अपना भरोसा कायम करेंगे और जो मुसलमानों के अंदर दूसरी सियासी पार्टियों की तरफ से जो डर पैदा किया गया उस डर को निकालेंगे। हम हिंदुस्तान में रहते हैं, मोदी हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म हैं, हमारी सुरक्षा की जिम्मेदारी प्रधानमंत्री जी की बनती है। लिहाजा इसके अंदर हर मुसलमान उनसे उम्मीद करता है और थोड़े से वो लोग जो इस तरीके का बयान दे के मुसलमानों को और सरकार को गुमराह करते रहते हैं।
जहाँ तक प्रधानमंत्री जी की बात है, प्रधानमंत्री जी के ऊपर 2014 में भी भरोसा किया गया था और 2019 में भी भरोसा किया गया है। कल प्रधानमंत्री जी का जो NDA की मीटिंग थी और जो सब थी, मैं समझता हूँ उन्होंने बहुत अच्छी बात कही है कि उनका भरोसा जीता जाएगा। और भरोसा जीतने के लिए अगर वो सिर्फ एक सेंटेंस बोल दें अपने उन नेताओं से कि जो नेता दिलों में दूरी पैदा करते हैं, कि किसी भी नेता को परमिशन नहीं है इस बात की कि वो एक हिंदुस्तानी के दूसरे हिंदुस्तानी से लड़ाने में या उनके दिलों को दूर करने वाले अल्फाज यूज़ इस्तेमाल करें, तो मैं समझता हूँ कि इससे अच्छा कोई मैसेज नहीं है। और बहरहाल प्रधानमंत्री जी ने कहा है, मैं उनकी इस बात का स्वागत करता हूँ, इस बात को खुशामदीद कहता हूँ कि उन्होंने ये कदम उठाया है। और जहाँ तक प्रधानमंत्री जी को और मुसलमानों के अंदर दूरी की बात है, वो सिर्फ कुछ नेताओं की शरारत है जो मुसलसल इस तरीके से बयान देकर मुसलमानों को प्रधानमंत्री जी से दूर करने की कोशिश करते रहते हैं।
जैसा देश के गरीबों के साथ हुआ है, वैसा ही छल इस देश की माइनॉरिटी के साथ हुआ है। दुर्भाग्य से देश की माइनॉरिटी को उस छल में, उस छलावे में ऐसा भ्रमित रखा गया है, उसे भयभीत रखा गया है। अच्छा होता उसकी शिक्षा की चिंता होती, अच्छा होता उसमें से सामाजिक सार्वजनिक जीवन के भिन्न भिन्न स्तर के लीडर पैदा होते, अच्छा होता समाज के अन्य वर्गों की बराबरी में उनका भी आर्थिक सामाजिक विकास होता। लेकिन वोट बैंक की राजनीति में एक छलावा, एक काल्पनिक भय, एक काल्पनिक वातावरण और डर का माहौल पैदा कर करके उनको दूर भी रखा, दबा करके भी रखा और सिर्फ चुनाव में उपयोग करने का खेल चला। 2019 में आज मैं एक जिम्मेवारी के साथ आपसे अपेक्षा करने आया हूं। अब जब संविधान को के सामने सर झुका करके आपके सामने खड़ा हुआ हूं, तब मैं आपसे आग्रह करूंगा कि हमें इस छल को भी छेद करना है।